नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सबको ज्ञात है कि झारखंड सरकार के द्वारा बेसिक कोर्स एक से इंटरमीडिएट कोर्स एक तक के MIDLINE SURVEY कराए जाएंगे। इस वीडियो में उन्हीं कोर्सेज के इम्पोर्टेंट प्रश्न और उत्तर दिए जा रहे हैं। एक बार कम से कम इन्हें अवश्य देख लें। प्रश्न, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान कौन होता है? उत्तर, छात्रों का विश्वास। प्रश्न, पाठ्यक्रम निर्माण में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान रखना चाहिए? उत्तर है, शिक्षा के उद्देश्यों को ध्यान में रखना चाहिए और छात्रों की आवश्यकता और रुचि एवं योग्यताओं को ध्यान में रखना चाहिए। प्रश्न है, शिक्षण क्या है? उत्तर है, एक कौशल। प्रश्न है, शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन कौन करता है? उत्तर है, उनके शिष्य करते हैं। अच्छा अध्यापक कौन है? उत्तर है, जो अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो। और प्रश्न है, शिक्षा कब सार्थक होगी? उत्तर, जब वह छात्र केंद्रित हो। प्रश्न है, शिक्षण की समस्याओं का हल करने का दायित्व किसका है? उत्तर है, शिक्षकों का। आपके विचार से शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए? उत्तर, छात्रों का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। प्रश्न है, अध्यापक मुख्य रूप से किसके प्रति जवाबदेह होता है? उत्तर, समाज तथा छात्रों के प्रति। प्रश्न है, शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत किसके लिए है? उत्तर, महिलाओं और पिछड़ों के लिए है। प्रधान अध्यापक में क्या गुण होना चाहिए? उत्तर, छात्रों के लिए प्रेरणादायक, दो कुशल प्रबंधक और अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला होना चाहिए। प्रश्न, अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है? उत्तर, अध्यापक के कार्यों की सराहना करके। प्रश्न, आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति कैसी होनी चाहिए? उत्तर, बालक केंद्रित। प्रश्न, ग्रामीण क्षेत्रों बच्चों के पढ़ाई छोड़ने का मुख्य कारण क्या है? उत्तर, स्कूल का नीरस वातावरण। प्रश्न है, अभिभावक अपने बच्चों के लिए अध्यापकों से क्या आशा करते हैं? उत्तर है, निष्पक्ष व्यवहार, सहानुभूति एवं प्रेम की। प्रधान अध्यापक अपने अध्यापकों से क्या आशा करते हैं? उत्तर है, समर्पण एवं निष्ठा की। द्वितीय, आज्ञा पालन की भावना और योग्यता एवं ज्ञान की। प्रश्न है, प्रभावी संप्रेषण कब संभव हो सकता है? उत्तर, श्रोता के स्तर को जानकर। और प्रश्न है, वर्तमान समय में प्राथमिक शिक्षा की दुर्दशा का मुख्य कारण क्या है? उत्तर है, शिक्षक छात्र का विषम अनुपात। प्रश्न है, सभी बच्चों की एक ही समस्या है तो आप उनकी समस्या का समाधान कैसे करेंगे? उत्तर है, सामूहिक ढंग से। लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा संबंधी अपनी सिफारिश कब की थी? उत्तर है, 1835 ईस्वी में। प्रश्न है, महात्मा गांधी ने बेसिक शिक्षा की धारणा का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया था? उत्तर है, टॉलस्टॉय फार्म में। प्रश्न है, शिक्षा में खेल विधि का जन्मदाता किसे माना जाता है? उत्तर है, फ्रोबेल। प्रश्न है, शिक्षा का प्रचार प्रसार क्यों आवश्यक है? उत्तर, लोगों को समाज का उपयोगी अंग बनाने के लिए शिक्षा का प्रचार प्रसार अब आवश्यक है।
प्रश्न है, किरण ने रंग बिरंगे अलग अलग आकार के पत्थर डिब्बे में इकट्ठे किए। एक डिब्बे में 145 पत्थर थे और दूसरे में 40। किरण के पास कुल मिलाकर कितने रंग बिरंगे पत्थर थे? यह सवाल किस प्रकार का इबारती सवाल है? उत्तर है, जहां परिणाम पता करना है। बच्चों ने अपनी आंखें खोली ही होती है कि हम उनसे एक सफल व्यक्ति बनने की अपेक्षाएं बांध लेते हैं। सफल इस मायने में कि या तो वो डॉक्टर या इंजीनियर बन जाए, ऊंचे पद पर काम करे और अच्छा पैसा कमाए। इसका सीधा मतलब है हमें उनसे बहुत उम्मीदें होती है। क्या यह सत्य है? उत्तर, यह वाक्य सत्य नहीं, क्योंकि ये केवल बड़ों द्वारा देखे गए सपने हैं जो बच्चों की क्षमता या इच्छा के अनुकूल नहीं है। कुछ छात्र तो पास हो ही नहीं सकते, वो जन्म से ही ऐसे होते हैं। यह किस प्रकार की मानसिकता है? यह जड़ मानसिकता है। तुम बहुत परिश्रमी हो, तुम्हारे परिणामों में यह झलकता है। किस प्रकार की मानसिकता है? यह विकासशील मानसिकता है। कक्षा में बच्चों के तरीकों और उनकी सोच के बारे में बात करने से हमें क्या फ़ायदा होगा? और तरीकों और गणित की अवधारणाओं की समझ के लिए मदद मिलती है इससे। गीता जी अपनी कक्षा में कोई भी पाठ पढ़ाने से पहले कई गतिविधियां कराती है। आपको क्या लगता है वह ऐसा क्यों करती है? उत्तर, पाठ के विषय संबंधी बच्चों की पूर्व जानकारी को जागृत करने के लिए एवं पढ़ने के लिए उद्देश्य तैयार करने हेतु ऐसा करती हैं। राधा जी ने अपनी कक्षा में बच्चों को एक सवाल हल करने दिया, छः हज़ार सात सौ चौवन भाग तैंतीस। इस सवाल हल करते समय उन्हें किन अवधारणाओं पर बच्चों का ध्यान दिलाना चाहिए? उत्तर है घटा एवं गुना। कपिल जी अपनी कक्षा में बच्चों को समूहों में बांटते हैं और फिर उन, उनको पाठ पढ़ने के लिए देते हैं। आपके अनुसार कक्षा में क्या होगा? उत्तर, कक्षा में बेकार में शोर मचेगा। निम्न विकल्पों में से कौन दर्शन शास्त्र के अंतर्गत आते हैं? आम गर्मी के मौसम में ही क्यों उगते हैं? आज भिंडी खाऊं या नहीं? कैसे पता कि ये झूठ नहीं है? पेड़ हरे क्यों है? यह मुझे पता है। उत्तर होगा तीन नंबर, कैसे पता कि ये झूठ नहीं है? यह दर्शन शास्त्र के अंतर्गत आते हैं। मानसी ने अपनी कक्षा में गुना को सिखाते समय शुरुआत सबसे पहले पहाड़ों से की, फिर बच्चों को सवाल हल करने को कहा। आप मानसी को पाठ योजना बनाने के लिए क्या सुझाव देंगे? समान समूहों में चीज़ों को बार बार जोड़ने से शुरुआत करने की सुझाव देंगे। सबा जी अपने तीन साल के बेटे को लिखने के लिए प्रोत्साहित करना चाहती है। निम्नलिखित में से क्या उनके बेटे को लिखने के लिए प्रोत्साहित करेगा? एक नंबर, उसकी बनाई आड़ी तिरछी गोल रेखाओं पर उसके उससे बात करके। दो नंबर, उसे अक्षर लिखकर दोहराने का अभ्यास करवाना। तीन नंबर, उसे रेखाओं आकृतियों आदि पर उंगली फेरने का को कहना। उत्तर होगा उसकी बनाई आड़ी तिरछी गोल रेखाओं पर उससे बात करके। बच्चे अध्यापिका के साथ मिलकर एक कविता लिख रहे हैं। बच्चे बता रहे हैं, अध्यापिका उन्हें लिख रही है। किस प्रकार की गतिविधि है? उत्तर, यह साझा लेखन को दर्शाती है। प्रियंका के कक्षा में बच्चों को सात खिलौनों की पोटली लाने को कहा गया। ऐसी इक्कीस पोटलियां आई। इस सवाल को हल करने के लिए इसे किस तरह से लिखा जा सकता है? उत्तर होगा इक्कीस गुने सात।
अंकों के नाम और उनके अनुक्रम को समझना छात्रों को मुश्किल क्यों लगता है? उत्तर है, क्योंकि संख्या और संख्या नामों के बीच बहुत कम संबंध होता है, इसलिए ऐसा मुश्किल लगता है। यदि किसी छात्र ने एक परीक्षा में सभी प्रश्नों के उत्तर सही दिए हैं तो इससे हम छात्र के विषय में क्या जान सकते हैं? उत्तर है, हम कह नहीं सकते क्योंकि हम नहीं जानते हैं कि प्रश्न पत्र की गुणवत्ता कैसी है। अनुज सर कक्षा दो के छात्रों को अलग अलग भाषा में पढ़ाते हैं क्योंकि उनके छात्र घर पर विभिन्न भाषाएँ बोलते हैं। क्या यह कहना सही है कि इससे छात्रों में सीखने की अपेक्षा भ्रम पैदा हो सकती है? उत्तर नहीं, बल्कि यह छात्रों को विभिन्न प्रकार के लोगों के साथ संवाद करने की अनुमति देगा। कक्षा एक के छात्रों को ग्यारह से बीस तक की गिनती सिखाते समय रेणु मैडम सुनिश्चित कर रही है कि छात्र अंग्रेजी में ही संवाद करे ताकि छात्रों की भाषा कौशल भी बेहतर हो सके। आप इस दृष्टिकोण के बारे में क्या कहेंगे? उत्तर, इससे कक्षा में छात्र की भागीदारी कम हो सकती है क्योंकि ज़्यादातर छात्र केवल अपनी स्थानीय भाषा ही जानते हैं। अमन के हिंदी शिक्षक के जैसे ही कक्षा में आते हैं वह डेस्क के नीचे छिप जाता है। इस स्थिति में व्यवहारवाद का कौन सा सिद्धांत लागू हो रहा है? उत्तर, संबद्धता का सिद्धांत। जान एक अशांत बच्चा है, वह अंग्रेजी की कक्षा को छोड़कर पूरा दिन अपने सहपाठियों को डराता धमकाता रहता है। उसकी अंग्रेजी की शिक्षिका ऐसा करने पर उसे कक्षा को कार्य को दस बार करने को कहती है। व्यवहारवाद का कौन सा सिद्धांत यहाँ लागू होता है? प्रभाव का सिद्धांत लागू होता है। परिवहन के बारे में पाठ की शुरुआत से पहले शिक्षिका ने छात्रों से पूछा, वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जैसे कैसे जाते हैं, वे सड़कों पर कौन सा वाहन देखते हैं। शिक्षिका द्वारा पूछे गए ये सवाल किस सिद्धांत पर आधारित है? ज्ञान निर्माण में सहायक एमआर पर। बहुकक्षीय शिक्षण में बहुस्तरीय शिक्षण शामिल है, लेकिन इसका उल्टा नहीं। इस कथन का क्या मतलब है? उत्तर, बहुकक्षीय कक्षा में छोटे छोटे समूह होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा कक्षा के बच्चे होते हैं, इसलिए बहुकक्षीय कक्षाओं में अलग अलग स्तर के बच्चे होते हैं, लेकिन एक ही कक्षा स्तर के बच्चे भी अलग स्तर पर सीखते हैं। इसलिए बहुकक्षीय कक्षा में बहुस्तरीय बच्चे होंगे, लेकिन बहुकक्षाएं शामिल हो यह जरूरी नहीं है। बच्चों के गलत उच्चारण के क्या कारण हो सकते हैं? उत्तर, शिक्षकों के द्वारा गलत उच्चारण करना। दो, बच्चों की घर की भाषा और स्कूल की भाषा अलग अलग होना। तीन, जल्दी जल्दी में गलत उच्चारण करना। चार, सीमित शारीरिक क्षमता का होना। पिग्मेलियन इफेक्ट से आप क्या समझते हैं? पिग्मेलियन इफेक्ट अवधारणा या मानसिकता से संबंधित है, जो यह बताता है कि हम बच्चों के बारे में जैसी अवधारणा बना लेते हैं उस अवधारणा के अनुसार ही उससे व्यवहार करते हैं और उसी के अनुसार परिणाम मिलता है। अतः हमें बच्चों से सकारात्मक व्यवहार करना चाहिए। सी आर ए में सी आर एवं ए का फुल फॉर्म क्या है? सी मतलब कॉन्क्रीट माने ठोस, आर माने रिप्रेजेंटेशन माने चित्रों में दर्शाना, ए माने एब्स्ट्रैक्ट माने अमूर्त।
इमरजेंट लिटरेसी क्या है? इमरजेंट लिटरेसी प्रिंट के बारे में बच्चों की शुरुआती धारणा होती है। बच्चे इसी समय पढ़ना और लिखने की धारणा या विचार बनाना शुरू करते हैं। बच्चा किताब या पेपर को उलट पुलट कर चित्रों को देखते हैं, वह इसे लेकर उत्सुक होता है। सुबिटाइजिंग क्या है? सुबिटाइजिंग का अर्थ है वस्तुओं को बिना गिने तुरंत अंदाजा लगाकर गिनना या अनुमान लगाना। सीखना क्या है? सीखना एक प्रक्रिया है जिसमें हम नए अनुभव प्राप्त करते हैं। हमारा मस्तिष्क इन अनुभवों पर काम करता है और इस तरह हम नई समझ बनाते हैं और हम हर समय कुछ सीखते हैं। व्यवहारवाद क्या है? व्यवहारवाद बिहेवियरिज्म का सिद्धांत यह मानता है कि हम अपने वातावरण में मौजूद चीज़ों या क्रियाओं पर अपनी प्रतिक्रियाओं से ही सीखते हैं। यह चीज़ या क्रियाएं एक उद्दीपन स्टिमुलस की तरह काम करती है। व्यवहारवाद मानता है कि यह उद्दीपन और इस पर दी जाने वाली प्रतिक्रियाओं को नियोजित करके किसी भी जानवर या व्यक्ति को किसी भी तरह का व्यवहार सिखाया जा सकता है। व्यवहारवाद के कितने सिद्धांत हैं और क्या-क्या? व्यवहारवाद के दो सिद्धांत हैं, एक संबंध का सिद्धांत और दो प्रभाव का सिद्धांत। संबंध का सिद्धांत क्या है? जब उद्दीपन के कारण बार-बार एक ही प्रतिक्रिया हो तो वह एक सीखे हुए व्यवहार में तब्दील हो जाती है। इसे संबंध का सिद्धांत कहते हैं। जैसे अगर कुत्ता मालिक के हाथ में बिस्किट देखता है तो उसके मुंह में पानी आ जाता है, परंतु जब कभी मालिक के हाथ में बिस्किट ना भी हो तो भी उद्दीपन के कारण कुत्ते के मुंह में पानी आ जाता है। यही संबंध का सिद्धांत है। प्रभाव का नियम क्या है? यह नियम व्यवहार पर सजा या इनाम के प्रभाव पर रोशनी डालती है। जैसे किसी कुत्ते को जब छलांग लगाने पर बार-बार बिस्किट मिलता है और जब वह बार-बार यह करता है तो वह छलांग लगाना सीख जाता है। यही प्रभाव का सिद्धांत या नियम है। एम आर क्या है? एम आर माने मेंटल रिप्रेजेंटेशन। इस सिद्धांत के अनुसार हर इंसान एक वस्तु या घटना का मानसिक चित्र बना लेता है और इस सिद्धांत के अनुसार मनुष्य अपने एम आर की मदद से अपने दिनचर्या के सारे कामों को कर पाते हैं। एम आर निश्चित या स्थिर नहीं होते, बल्कि ये हर पल बदलते रहते हैं एवं हमारे नए अनुभव हमारे पहले बने हुए एम आर को बदलते रहते हैं। मानसिकता कितने प्रकार की होती है और क्या-क्या? मानसिकता दो प्रकार की होती है, एक जड़ मानसिकता और दो विकासशील मानसिकता। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। Thanks for watching. धन्यवाद।